पार्टी और आपके अलायंस पार्टनर्स तो कहते हैं कि गौमूत्र स्टेट्स में बीजेपी जीतती है, साउथ में नहीं जीत सकती। तो ये भारत के दो टुकड़े कर कौन रहा है?
मोदी जी कर रहा है।
कैसे?
अभी आंध्रा तेलंगाना में क्यों तेलंगाना हम पूछे राज, हर बार आंध्रा के लोग तेलंगाना के ऊपर जबरदस्ती किए, हमारा हक हमको नहीं मिल रहा था, हमारे पैसे, हमारा बजट हमको नहीं मिल रहा था, तो इसीलिए हम लड़के तेलंगाना लिए। आगे ऐसे ही नरेंद्र मोदी जी कहा तो साउथ एंड नॉर्थ कन्फ्रंटेशन हो जाए, क्योंकि आप साउथ को जो मिलना था, जो इससे पहले मिल रहा था, आप ये दस साल में क्यों नहीं दिए? इसका जवाब दिए तो इसका जवाब ढूंढे तो आपको पता लगेगा कि साउथ को क्या अन्याय हो जा रहा है। ऐसा रहा तो
वेंकैया नायडू जी यहीं से आते हैं और वेंकैया नायडू जी वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं इस देश के, चेयरमैन ऑफ राज्यसभा रहे हैं, वो मिनिस्टर रहे हैं। revanth reddy जी, आप कुछ कुछ थोड़े बहुत चीजें भूल जाते हैं।
नहीं नहीं, क्यों प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नहीं बनाए? वेंकैया नायडू को क्यों दिल्ली से हैदराबाद को भेज दिए? क्या गुनाह किया था? भारतीय जनता पार्टी का प्रधान कार्यदर्शी था, अध्यक्ष था। जब वेंकैया नायडू जी अध्यक्ष था तब वो नरेंद्र मोदी जी जनरल सेक्रेटरी था। तो न-, वेंकैया नायडू को वॉलंटियर रिटायरमेंट क्यों दिए आप लोग? वो, वो तो राजनीति छोड़ना नहीं चाह रहा था, क्यों वॉलंटियर रिटायरमेंट जबरदस्ती उनको वॉलंटियर रिटायरमेंट दे दिए?
तो चलिए मैं भी आपसे एक काउंटर सवाल पूछते हूँ। आचार्य प्रमोद कृष्णम को क्यों निकाल दिए आप? क्योंकि वो अयोध्या मन, Ram Mandir गए थे इसलिए निकाल दिए,
अरे Ram Mandir जाना को, को, कोई को, कौन रोक सकता है? कोई भी जा सकता है। Ram Mandir का शिलान्यास ने कौन शुरुआत किए? राजीव गांधी जी ने किए, नरेंद्र मोदी जी तोड़ी किए।
लेकिन 22 जनवरी को तो बॉयकॉट किया,
नहीं नहीं, नरेंद्र मोदी जी तोड़ी किए, राजीव गांधी जी ने शिलान्यास को परमिशन दिए, अलो किए थे। तो ये तो हिस्ट्री है, आपको भी पता है।
तो बॉयकॉट क्यों किया प्राण प्रतिष्ठा को?
अरे प्राण प्र-, वो बीजेपी पॉलिटिकल इवेंट बना रहे, वो राम सबका भगवान है।
बीजेपी से कोई भी नहीं था, खाली प्रधानमंत्री।
नहीं नहीं, आडवाणी जी को क्यों नहीं आने दिए? आडवाणी जी को क्यों लेकर नहीं गए?
फिर
आडवाणी जी को क्यों नहीं आने दिए? मुरली मनोहर जोशी को क्यों नहीं आने दिए? उमा भारती जी कहाँ थी? ये सब सारे जिस दिन अयोध्या में जो हुआ था तब जो लोग हाजिर थे सब लोगों को निकाल दिए। खाली मोदी जी उस दिन आपका वीडियो विजुअल्स दिखाओ आप, नरेंद्र मोदी जी के अलावा Ram Mandir में कोई चलने के लिए एक राम जी म-, मूर्ति थे और बाकी का नरेंद्र मोदी जी थे, और किसी को अलो भी नहीं किया। वीडियो देखो आप लोग,
और जो सनातन के खिलाफ आपके अलायंस पार्टनर डीएम के नेता ने कहा, उसके बारे में आपको लगता है जो कहा वो ठीक कहा?
ए, वो गलत है। कौन ठीक बोला है? वो उनका माइंडसेट है।
आप उस अलायंस पार्टनर, उस सरकार के पार्ट हैं, तो क्या कुछ भी बोल सकते हैं?
तो क्या कुछ भी बोल सकते हैं?
और
नहीं, कुछ बोले तो गलत रहा तो गलत बोल के हम बोल सकते हैं, उनका विचारधारा से।
लेकिन किसी ने बोला नहीं, कांग्रेस पार्टी से किसी ने।
मैं बोल रहा हूँ ना, मैं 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 तेलंगाना प्रदेश का अध्यक्ष हूँ, मैं मुख्यमंत्री हूँ, मैं कह रहा हूँ ना, मेरा स्टेटमेंट को क्यों नहीं लेते आप? क्यों मेरे को कोई जिम्मेदारी नहीं है क्या कांग्रेस पार्टी में?
तो आप कह रहे हैं कि ये जो सनातन धर्म के बारे में कहा था वो गलत है?
बराबर गलत है, किसी धर्म के खिलाफ कोई बोले तो वो ठीक नहीं है।
बंगाल में आप अलायंस पार्टनर्स के साथ लड़ रहे हैं। आज ममता जी का स्टेटमेंट है, कोई भी आकर बोले कि हम इंडिया अलायंस से है, मत मानना, खाली तृणमूल कांग्रेस को वोट देना। वहां पर लेफ्ट पार्टीज, एनी राजा वायनाड में कह रही हैं कि राहुल गांधी लेफ्ट पार्टी से क्यों लड़ रहे हैं, उनकी बीजेपी से अगर कॉन्टेस्ट है तो वाराणसी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ क्यों नहीं लड़ रहे, वायनाड की 41% मुस्लिम पॉपुलेशन वाली सीट पर आकर क्यों लड़ रहे हैं। ये अलायंस कहते हैं आप?
बराबर अलायंस है, स्ट्रैटेजी है। This is not alliance, this is an strategy, political strategy. Pre election alliance, post election alliance. Pre elections में कुछ स्ट्रैटेजी है, पोस्ट इलेक्शंस कुछ स्ट्रैटेजी है।
तो प्री इलेक्शन में एक दूसरे को गाली दो और पोस्ट इलेक्शन में साथ में बैठकर राज करो।
अगर ऐसे बात कहा तो नीतीश कुमार जी, नरेंद्र मोदी जी कितने बार लड़ लिए, आज क्या कर रहे हैं वो लोग? इससे पहले येडियूरप्पा नरेंद्र मोदी जी का क्या पंचायत था, क्या बन गए? गाली जनार्दन रेड्डी, भारतीय जनता पार्टी और नेता लोगों को क्या क्या कहा, आज भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन हो गए। अजित पवार ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बहुत कुछ कहा, आज भारतीय जनता पार्टी अलायंस में वो पार्टनर है। नवीन जिंदल।